Welcome to zero Se Genius Tak. आज के एक और नए स्पेशल वीडियो quiz Test में आपसे पूछे जाएंगे GK gs के 30 ऐसे सवालों को जिसका आंसर आपको पता होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से कब नवाजा गया? आपको जवाब सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से कब नवाजा गया? तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1913 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 2, अजंता की गुफा का निर्माण किस राजवंश के शासनकाल में हुआ? अजंता की गुफा का निर्माण किस राजवंश के शासनकाल में हुआ? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गुप्त वंश। क्वेश्चन नंबर 3, पौधा अपना भोजन कहाँ से प्राप्त करता है? पौधा अपना भोजन कहाँ से प्राप्त करता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मिट्टी से। क्वेश्चन नंबर 4, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? सही आंसर होगा option number A Lal Bahadur Shastri. Question number 5, परम पद किससे संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कंप्यूटर से। क्वेश्चन नंबर 6, चौथा स्तंभ का संबंध किससे है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए प्रेस से। क्वेश्चन नंबर 7, सूर्य की पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा कौन करती है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ओजोन मंडल। क्वेश्चन नंबर 8, क्राई का संबंध किससे है? क्राई का संबंध किससे है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बहिष्कृत बच्चों के कल्याण से। क्वेश्चन आगे है, स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? वीवीआई सवाल है, अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दामोदर घाटी परियोजना। क्वेश्चन आगे है, क्वेश्चन नंबर 10 है, डॉक्टर सी वी रमन को भौतिक शास्त्र विषय में किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया?
सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 1930 ईस्वी में। क्वेश्चन आगे है, कितने तापमान पर सेंटीग्रेड एवं फ़ारेनहाइट का तापमान इक्वल होता है? सही आंसर होगा option number D minus forty degree Celsius पर। क्वेश्चन नंबर बारह, नाइजीरिया किस वर्ष स्वतंत्र हुआ? नाइजीरिया किस वर्ष स्वतंत्र हुआ? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 1960 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, योजना आयोग का गठन कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर तेरह है, योजना आयोग का गठन कब किया गया था? योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 15 मार्च 1950 ईस्वी को। और आपको याद होगा इसका अब नाम चेंज करके नीति आयोग रखा गया है। क्वेश्चन आगे है, दुधवा नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? राइट आंसर होगा option number D Uttar Pradesh. Question number पंद्रह, भारत आने वाला प्रथम यूरोपीय कौन था? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पुर्तगाली। क्वेश्चन नंबर सोलह, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है? सिंपल सवाल है, राइट आंसर आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number C Itanagar. Question number सत्रह, किस मुगल बादशाह को आलमगीर के नाम से भी जाना जाता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब को। क्वेश्चन नंबर अठारह, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुआ? औद्योगिक क्रांति सबसे पहले कहाँ हुआ? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा option number D England. Question आगे है, अठारह के विद्रोह के बाद मुगल शासक बहादुर शाह जफर द्वितीय को निर्वासित कर कहाँ रखा गया था? क्वेश्चन एक बार फिर से, अठारह के विद्रोह के बाद मुगल शासक बहादुर शाह जफर द्वितीय को निर्वासित कर कहाँ रखा गया था? जेल में भेज दिया गया था। कहाँ? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी रायगुन भेज दिया गया था। क्वेश्चन आगे है, बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ था?
राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में। क्वेश्चन आगे है, गंधार मूर्तिकला किस राजवंश के शासनकाल में फला फूला था? गंधार मूर्तिकला किस राजवंश के शासनकाल में फला फूला था? तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कुषाण राजवंश के शासनकाल में। आगे सवाल है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। क्वेश्चन आगे है, द्वितीय श्रेणी के शयनयान में कितने बर्थ होते हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बहत्तर बर्थ होते हैं। स्लीपर क्लास में आपने सफर किया होगा तो देखा होगा। क्वेश्चन आगे है, प्रथम एशियन गेम्स कहाँ आयोजित की गई? प्रथम एशियन गेम्स कहाँ आयोजित की गई? तो आंसर है ऑप्शन नंबर डी भारत में। क्वेश्चन आगे है, विश्व स्तर पर किस देश में पहली बार संविधान की धारणा उत्पत्ति हुई? यानी कि सवाल है, विश्व में सबसे पहले संविधान बनाने वाला देश कौन है? तो यहाँ पे आंसर है option number C America. Question आगे है, मदर टेरेसा का जन्म किस देश में हुआ था? मदर टेरेसा का जन्म किस देश में हुआ था? राइट आंसर है option number A Albania. Question आगे है, क्वेश्चन नंबर 28 है, लाला लाजपत राय की मृत्यु किसके विरुद्ध विरोध प्रदर्शन करने के समय हुआ? सही आंसर हो जाएगा option number C Simon Commission. Question आगे है, किस देश के कॉफी बागान को फैजेंडा कहा जाता है? किस देश के कॉफी बागान को फैजेंडा कहा जाता है? तो यहाँ पे आंसर है option number D Brazil. Question आगे है, मेरियाना गर्त किस महासागर में स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी प्रशांत महासागर। तो आपके लिए एक सवाल है, भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो मिलता हूं फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।